हेलो गाइस, मैं कुलदीप आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने study channel Adhyan way to success में। और आज हम हैं अपने current affairs के नेक्स्ट vedio में। तो चलते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए अपने क्वेश्चन आंसर पे। और अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक करें, share करें और subscribe करना ना भूलें। तो इसी के साथ चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन पे कि पूनम अवलोकन अभ्यास निम्न में से किसकी आबादी को मापता है? सॉरी, निम्न में से, तो ये है उत्तर शेर। पूनम अवलोकन अभ्यास एशियाई शेर की आबादी को मापता है और यह अभ्यास पिछले सप्ताह फर्स्ट जून से सात जून 2020 तक हुआ था। विशेष रूप से वन विभाग द्वारा आयोजित किया गया था यह। और गुजरात के एशियाई शेर जो कभी भी आसानी से विलुप्त होने की कगार पर थे, उनकी आबादी में सुधार दिखाई दिया है। एशियाई शेर आबादी में लगभग अट्ठाईस दशमलव आठ सात प्रतिशत की लगातार वृद्धि हुई है और 2015 में रिपोर्ट की गई 523 की तुलना में अब अब जो संख्या है वह 674 हो गई है। जून 2020 में होने वाली पंद्रहवीं शेर की जनगणना को कोरोना वायरस महामारी के कारण नहीं किया गया था, जो दुनिया को प्रभावित कर रही है। और पूनम हिमस्खलन अभ्यास पाँच जून पाँच जून और छः जून 2020 को सौराष्ट्र के नौ जिलों में किया गया था और वन विभाग ने गणना का निर्धारण करने के लिए ब्लॉक गणना पद्धति का उपयोग किया गया था। चलते हैं गाइस अपने अगले क्वेश्चन पे कि किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने आई फ्लोज नाम से एकीकृत बाढ़ चेतावनी प्रणाली शुरू की है? तो ये है आंसर इसका महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने आई फ्लोज मुंबई नामक एक एकीकृत बाढ़ चेतावनी प्रणाली की शुरुआत की है और इस प्रणाली को संयुक्त रूप से पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय यानी कि एम ओ ई एस और बृहन मुंबई नगर निगम यानी कि जो बी एम सी है, बृहन मुंबई नगर निगम द्वारा विकसित किया गया था। और यह है छः से बहत्तर घंटे पहले, छः से बहत्तर घंटे पहले संभावित बाढ़ क्षेत्रों को अलर्ट करके रिले कर देगा। और चेन्नई के बाद मुंबई ऐसी प्रणाली प्राप्त करने वाला दूसरा शहर है। यानी पहला कौन है? पहला है चेन्नई और दूसरा है मुंबई। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि शंभू एस कुमारन किस देश में भारत के नए राजदूत बने हैं? तो यह है फिलीपींस। शंभू एस कुमारन फिलीपींस में भारत के नए राजदूत नियुक्त किए गए हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। किस ऑटोमोबाइल कंपनी अपनी अमेरिकी ई बाइक कंपनी जेन से बाहर निकलने और अपने कोरियाई सहायक कंपनी सेंसगोंग पर नियंत्रण छोड़ने का निर्णय लिया है? तो ये है महिंद्रा एंड महिंद्रा। भारत की प्रमुख एसयूवी और फार्म वाहन निर्माता महिंद्रा एंड महिंद्रा ने घोषणा की है कि वह अपने अमेरिकी ई बाइक कंपनी से बाहर निकलने का उन्होंने निर्णय कर लिया है और इसका नाम और इसका जो कंपनी का नाम है। और क्योंकि विदेशी सहायक कंपनियाँ काफ़ी घाटे में चल रही हैं और मार्च की जो तिमाही में उन्हें बहुत ही ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा, जिसकी वजह से वह अपने जो उनके कोरियाई सहायक हैं जैंगजियोंग, ये लिखा हुआ है यहाँ पे सैमसंग, इसको इंग्लिश में ऐसे लिखेंगे सैमसंग का नियंत्रण छोड़ने जा रही है। और कंपनी ने कहा है कि घाटे में चल रही कंपनी इस कंपनी का सैमसंग फर्म का जो निवेश है उसे रोक देगी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। किस व्यक्ति को विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो ये है answer Ratan Lal. Ohio Institute University, Ohio Ohio State University sorry, यानी कि O S U Ohio State University के कृषि मृदा वैज्ञानिक डॉक्टर रतन लाल को विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। डॉक्टर रतन लाल पंजाब कृषि विश्वविद्यालय यानी कि पी ए यू पंजाब कृषि पंजाब कृषि विश्वविद्यालय के पूर्व छात्र हैं और यह पुरस्कार वर्ल्ड फूड प्राइज फाउंडेशन के अध्यक्ष बारबरा स्विट्सन्स ने 11 जून 2020 को वाशिंगटन से एक समारोह में घोषित किया गया था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि किस केंद्रीय मंत्रालय ने भारतीय विक्रेताओं के साथ पूंजी अधिग्रहण अनुबंधों के लिए वितरण अवधि चार महीने बढ़ा दी है? तो यह उत्तर है रक्षा मंत्रालय। केंद्रीय रक्षा मंत्रालय ने हाल ही में भारतीय विक्रेताओं के साथ सभी मौजूदा पूंजी अधिग्रहण अनुबंधों के लिए डिलीवरी की अवधि चार महीने बढ़ा दी है और रक्षा मंत्री के अनुसार यह अवधि चार महीने यानी कि 25 मार्च 2020 से 24 जुलाई 2020 तक लागू होगी। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण आपूर्ति श्रृंखला संकट के कारण यह कदम उठाया गया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि हाल ही में किस राज्य ने बाल मजदूरों को शिक्षित करने के लिए बाल श्रमिक विद्या योजना शुरू की है? तो ये है उत्तर प्रदेश। इस योजना के तहत सरकार जो भी चयनित लड़के लड़कियाँ होंगे उन्हें एक हज़ार रुपये यानी कि लड़कों को एक हज़ार रुपये है और बारह सौ रुपये लड़कियों को यानी गर्ल्स को बारह सौ रुपये की मासिक वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। बात करें उत्तर प्रदेश की, तो यहाँ की राजधानी लखनऊ, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि भारत का विदेशी मुद्रा भंडार पहली बार किस मील के पत्थर तक पहुँच गया है? तो ये है 500 बिलियन डॉलर। 5 जून 2020 को समाप्त हुए सप्ताह के दौरान भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 8.2 बिलियन डॉलर की वृद्धि के साथ पाँच सौ एक दशमलव सात ज़ीरो अरब डॉलर तक पहुँच गया है। ऐसा पहली बार हुआ है जब भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 500 अरब डॉलर के पार पहुँचा है। विश्व में सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों की सूची में भारत पाँचवीं, पाँचवें स्थान पर है और इस सूची में चीन पहले स्थान पर है। चीन पहले स्थान पर है और भारत पाँचवें स्थान पर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि भा-, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा निजी बैंक शेयरधारिता मानदंडों की समीक्षा करने के लिए किसकी अध्यक्षता में वर्किंग ग्रुप का गठन किया गया है? तो ये है पी के मोहंती। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने निजी क्षेत्र के बैंकों के स्वामित्व और कॉरपोरेट ढांचे पर दिशा निर्देशों की समीक्षा के लिए एक आंतरिक कार्य समूह का गठन किया है और इस समूह का नेतृत्व आरबीआई के कार्यकारी निदेशक पी के, पी के मोहंती, यानी इनका जो नाम लिखा है पी के मोहंती करेंगे। यह समूह निजी क्षेत्र के बैंकों के स्वामित्व पर बैंकिंग और नियमों के लाइसेंस और जो भी उनके दिशा निर्देश होते हैं उनकी जांच करेगा और यह एक गैर वित्तीय वित्तीय होल्डिंग कंपनी के साथ कंपनी के माध्यम से वित्तीय सहायक कंपनियों की होल्डिंग पर, पर विनियमों की भी समीक्षा करेगा। चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पे कि मर्सर के दो हज़ार, मर्सर के 2020 कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे के अनुसार प्रवासियों के लिए किस शहर को सबसे महंगा शहर घोषित किया गया है? तो ये है मुंबई। मर्सर के कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे के अनुसार प्रवासियों के लिए रहने खाने की लागत को देखते हुए भारत की जो वित्तीय राजधानी है यानी कि मुंबई, मुंबई को देश का सबसे महंगा शहर बन गया है। मुंबई को दुनिया भर में साठवें, साठवें सबसे महंगे शहर के रूप में स्थान दिया गया है और इसे एशिया में उन्नीसवें स्थान पे रखा गया है। साठवें और उन्नीसवें स्थान पर रखा गया है। नई दिल्ली को भारत में दूसरे स्थान पर और विश्व स्तर पर एक सौ एकवें और चेन्नई को एक सौ तैंतालीसवें स्थान पर रखा गया है और बेंगलुरु एक सौ इकहत्तरवें स्थान पर और कोलकाता एक सौ पचासीवें स्थान पर दिया गया है, जिससे वे सबसे कम खर्चीले भारतीय शहर बन गए हैं। तो गाइस कैसा लगा vedio? उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा। अगर आपको vedio पसंद आया है तो vedio को लाइक करें, share करें और subscribe करना ना भूलें। और हमारे पुराने वीडियोस आप हमारे आई बटन पे जाके और डिस्क्रिप्शन लिंक में जाके आप देख सकते हैं। बाकी सारी वीडियोस की पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी या हमारे टेलीग्राम चैनल से या फिर ये हमारे व्हाट्सएप के स्टडी ग्रुप से भी आप हमारे जुड़ सकते हैं। इसी के साथ चलते हैं और मिलते हैं अगले vedio में। Thank you guys.